Good morning all of you. How are you all? आप अच्छे हो? मैम भी बहुत अच्छी है। आपको पता है आज मैम क्या कराएंगी? आज मैम आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी कराएंगी। आज मैम आपको clay से बहुत मस्ती कराने वाली हैं। आपको clay से खेलना अच्छा लगता है ना? ज्योति मैम को भी बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैम आज आपको लेटर ए से alligator बनवाने वाली है। Alligator आपने पिक्चर्स में देखा है ना? यस, आज ज्योति मैम आपको लेटर ए से alligator बनवाएंगी और alligator बनाने में आपको बहुत मज़ा आएगा। तो जल्दी से अपनी clay रेडी करो, अब हम एक्टिविटी शुरू करते हैं। बट पिक्चर क्लिक करके ज़रूर भेजना मैम को, ओके?
सबसे पहले हमें ग्रीन कलर की clay लेनी है। अगर आपके पास ग्रीन कलर की clay है तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप घर पर भी clay बना सकते हो, ठीक है। तो हमें इस clay को सॉफ्ट करना है, क्योंकि हम एक ही clay बार-बार यूज़ करते हैं तो वो हार्ड हो जाती है ना। तो उसे सॉफ्ट करने के बाद हमें थ्री बिग पीसेस में उसको तोड़ लेना है, ठीक है। उसके बाद वन पीस को ऐसे उठाओ और ऐसे round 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 one hand की हेल्प से करना है आपको, ताकि एक बॉल शेप बन जाए, ओके। Clay को ऐसे softly round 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 करना है। वाओ, अच्छी लग रही है ना मैम की बॉल। अब हम इस बॉल को धीरे धीरे ओवल शेप में मोल्ड कर देंगे, ठीक है। ऐसे धीरे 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 आपको रोल रोल करना है और अब ये एक ड्रॉप जैसी शेप बन जाएगी। फिर दोनों हैंड की हेल्प से साइड से हल्का हल्का आपको प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद आपको एक मैच स्टिक निकालनी है, ठीक है। अगर आपके पास मैच स्टिक नहीं है तो आप कोई भी पतली स्टिक यूज़ कर सकते हैं, आप चॉप स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं और वो भी नहीं है तो फिर आप पेंसिल का यूज़ भी कर सकते हैं, ओके। अब देखो मैम क्या कर रही है, जो पतला वाला पार्ट है आगे वहाँ पर ऐसे स्टिक से शेप दे रही हैं, ठीक है। मैम alligator का माउथ बना रही हैं अभी, ओके। ऐसे आपको शेप देनी है। अब हम ऊपर की तरफ से भी वन स्मॉल स्लीपिंग लाइन बनाएंगे स्टिक की हेल्प से और एक्स्ट्रा पार्ट को अंदर ही प्रेस कर देंगे। अब बड़ी वाली clay लेनी है हमें ग्रीन कलर की और उसको भी राउंड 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 करके एकदम सॉफ्ट कर लेना है, ठीक है। और फिर हमें ऐसे कैरेट जैसी शेप बनानी है, वन साइड पतला एंड अदर साइड मोटा। और फिर जो हमने पहले ड्रॉप शेप बनाई थी उसको इसके ऊपर हमें ऐसे फिक्स कर देना है दोनों हैंड्स की हेल्प से। ध्यान से देखो मैम कैसे लगा रही हैं। आपको अगर मम्मा की हेल्प लेनी पड़े तो आप मम्मा की हेल्प ले सकते हो, लेकिन आप खुद करोगे, ठीक है। जैसा भी बनेगा मैम को बहुत अच्छा लगता है आप जो भी बनाते हो।
ओके, अब हम क्या करेंगे, अच्छे से फिक्स करने के बाद जब ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा, हम छोटे छोटे टू बॉल्स बनाएंगे ग्रीन कलर के, ऐसे ही राउंड राउंड करके, और उन दोनों बॉल्स को हम जो हमने सबसे पहले छोटी शेप बनाई थी उसके ऊपर लगा देंगे, क्योंकि हम क्या बना रहे हैं अब, अब हम alligator की आईज बना रहे हैं। और अब आप किसी भी कलर की छोटी छोटी बॉल्स और बनाओगे, two more balls. Jyoti ma'am के पास वाइट कलर था, अगर आपके पास वाइट कलर है तो आप भी ले सकते हो। और वाइट कलर से टू स्मॉल बॉल्स बना के आप ग्रीन बॉल्स के ऊपर ऐसे लगा दो, ठीक है, तो हमारी आईज बन जाएंगी। और अगर आपके पास ब्लैक कलर है तो आप ब्लैक कलर से छोटे छोटे बॉल्स बना के इसके ऊपर लगा सकते हो। अगर ब्लैक और वाइट नहीं है तो आप कलरफुल आईज भी बना सकते हो, ठीक है। फिर हमें छोटे छोटे टू बॉल्स बनाने हैं नोज़ के लिए, और जो हमने माउथ बनाया था उसके ऊपर हमें छोटे बॉल्स रख देंगे और स्टिक की हेल्प से हम टू होल्स करेंगे इन बॉल्स के अंदर। देखो अच्छा लग रहा है ना? वाओ, हमारे alligator का फेस तो रेडी है। अब हम क्या करेंगे, एक डिफरेंट कलर की clay लेंगे। मैम ने येलो कलर लिया है और छोटे-छोटे ऐसे ड्रॉप शेप बनाएंगे। आप पहले बहुत सारे ड्रॉप शेप्स बना बना के रख लो और फिर हम उन्हें एक साथ लगाएंगे, ठीक है। ऐसे छोटे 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 ड्रॉप शेप्स बना के रखते जाओ। कोशिश करना कि खुद बनाओ, ओके, आपको बहुत मज़ा आएगा, मम्मा से मत बनवाना। बहुत सारी ड्रॉप्स बनाने के बाद हम थ्री लाइंस में alligator के ऊपर ये ड्रॉप्स लगाएंगे, ठीक है। ध्यान से देखो मैम कैसे लगा रही है, आपको भी बिल्कुल ऐसे ही फिक्स करना है थ्री लाइंस में। और ये बनने के बाद बहुत ब्यूटीफुल लगेगा। हाँ, थोड़ी सी मेहनत ज़रूर लगेगी, आपको बहुत सारे ड्रॉप्स के ऊपर स्टिक करने हैं, बट हो जाएगा वो। वाओ, देखो बनने के बाद कितना अच्छा लग रहा है ना। ऐसे ही आपको भी बनाना है। अब आप क्या करोगे, ग्रीन कलर की जो clay है उसे फोर पार्ट में ऐसे टीयर कर लोगे और उसके बाद राउंड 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 करके ड्रॉप शेप दोगे, जैसे सबसे पहले बनाई थी ना, ऐसे ही आपको फोर ड्रॉप शेप्स बनानी है। बनाते जाओ, फिर दोबारा ऐसे राउंड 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 करो और वन साइड ऐसे पतला और दूसरा साइड ऐसे मोटा करो ड्रॉप जैसे। हम ये फोर फोर ड्रॉप्स क्यों बना रहे हैं, क्योंकि अब हम alligator के हैंड्स और लेग्स बना रहे हैं, है ना। तो हम क्या करेंगे, पहले ड्रॉप शेप बनाएंगे और उसके बाद में ऐसे उसको ऊपर की तरफ ट्विस्ट कर देंगे, ऐसे थोड़ा सा, हम्म, ऐसे आपको ऊपर की तरफ उसे मोड़ देना है।
सारे के सारे आपको ड्रॉप्स को ऐसे ही शेप देनी है, ठीक है। जब आप ये कर लोगे फिर आपको स्टिक की हेल्प से फिंगर्स बनानी है। वो कैसे बनाओगे, one two three, three times आपको प्रेस करना है। आप फोर टाइम्स भी कर सकते हो, जितनी आपकी clay में स्पेस हो। One two three, one two three, ठीक है। एक बार हम और करेंगे, वन टू एंड थ्री। हमने सारे उसके लेग्स एंड हैंड्स बना लिए। अब हम ऐसे वन हैंड में alligator को पकड़ेंगे और दूसरे हैंड से उसके पहले हम हैंड्स लगाएंगे। ओके, हैंड्स बनने के बाद अब हम लेग्स को बॉडी के साथ ऐसे अटैच करेंगे। ध्यान से देखो, जैसे मैम ने हैंड्स लगाए थे वैसे ही पीछे की तरफ हमें उसके लेग्स लगाने हैं। वाओ, हमारा alligator तो रेडी है। अब आपको ऐसे अच्छा सा alligator बनाना है और पिक्चर क्लिक करके मैम को ज़रूर शेयर करनी है। ओके, अगर आपके पास ग्रीन clay नहीं है तो आप किसी और कलर की clay से भी alligator बना सकते हो। ओके, बट पिक्चर क्लिक करके मैम को ज़रूर शेयर करना। Okay, bye bye.